Hello everyone, you are welcome to best notes tutorial. और जैसा कि आप लोगों को पता है कि हम मुग़ल साम्राज्य के बारे में बात कर रहे हैं और मुग़ल साम्राज्य के बारे में हम इन चीज़ों के बारे में ऑलरेडी बात कर चुके हैं। फर्स्ट पार्ट में हुमायूं हमने बात कर ली थी, हमने शेरशाह सूरी तक बात कर ली थी। तो अब इसके बाद में हम अगला जो है वो है आपका इम्पोर्टेंट, वो है आपका अकबर। आप लोगों को नाम तो याद हो ही गए होंगे, 1556 से 1605 तक काफ़ी लंबा इसने शासन किया था अकबर ने। इसका जो जन्म हुआ था वो 15 अक्टूबर 1542 में अमरकोट के राणा प्रसाद के महल में हुआ। बाल्यकाल के, बाल्यकाल में उन्होंने गजनी और लाहौर के सूबेदार के रूप में काम किया था। मीन्स दो जगह के सूबेदार ये रह चुके थे अकबर। और 1556 में बैरम खां को वजीर नियुक्त कर खान एक खाना की उपाधि इन्होंने ली थी। तो खान एक खाना की उपाधि किसने ली थी? वो ली थी बैरम 1556 में अकबर ने। और उस टाइम पे बैरम खां इनकी आ, इनका वज़ीर हुआ करता था। तो ये भी एक तरीका है, आ, जब हम किसी पीडीएफ को प्रैक्टिस कर रहे होते हैं तो हम जस्ट क्या करेंगे, इन चीज़ों को एक सर्कल के अंडर में आप डाल सकते हैं, इस तरह से मार्क कर सकते हैं चीज़ों को। और फिर फाइनली आपके लिए क्या होगा कि एक पॉइंट बन जाएंगे। जैसे आप लोगों ने फर्स्ट से ये देखा कि राणा प्रसाद, राणा प्रसाद के बारे में आप लोग सोच सकते हैं कि ठीक है ये कहाँ के थे, अमरकोट के थे। और यहाँ पे क्या होता है, इनके महल में अकबर का जन्म हुआ था। खाने एक खाना, ये किसकी उपाधि, किसने उपाधि ली थी, कब ली थी, और जो वजीर था अकबर का वो कौन था, ठीक है, उसका नाम है बैरम खां। पानीपत का द्वितीय युद्ध जो हुआ था वो किस किस के बीच में हुआ था, अकबर के वजीर के बीच में और मोहम्मद आदिल शाह। तो यहाँ पे जो प्लस है इसे एक्चुअल में आपको इस तरह से आप इसे मान के चल सकते हैं, क्योंकि ये दो पार्ट थे किसके, एक ही युद्ध के। तो हमने पानीपत का जो द्वितीय युद्ध है, प्रथम युद्ध तो हमने देख लिया है कि जो बाबर आया था 26 में, तो वहाँ से शुरुआत हुई थी, ठीक है। तो पानीपत के जो दो युद्ध हैं उसमें आप लोग देखेंगे कि यहाँ पे भी आपको 6 मिलता है, ठीक है। तो इस तरह से फर्स्ट में 6 है और सेकंड में भी क्या है आपका 6 है। तो इस तरह से आप लोग इसे याद रख सकते हैं। तो अब चलिए यहाँ पर क्या है आप लोगों का, कौन था पानीपत का जो द्वितीय युद्ध हुआ था उसमें अकबर के वजीर एवं संरक्षक जो बैरम खान था उस टाइम, क्योंकि अकबर काफ़ी छोटा था तो जो संरक्षक था बैरम खान और उसके जो वजीर थे, एक तरफ तो ये थे और दूसरी तरफ कौन थे, मोहम्मद आदिल शाह सूर के सेनापति हेमू। तो हेमू और अकबर की लड़ाई इसको बोला जाता है अकबर और हेमू। लेकिन अकबर वहाँ पर पर्टिकुलरली खुद नहीं लड़ रहा था, वहाँ पे बैरम खान लड़ रहा था। और हुआ विजयी कौन हुआ था, यहाँ पर हुआ था विजयी आप लोग आपका अकबर।
इसके बाद जो दूसरा युद्ध जो इम्पोर्टेंट है वो है आप लोगों का हल्दी घाटी का युद्ध। तो पहला पानीपत का द्वितीय युद्ध हो गया था, दूसरा था जो वो था आपका हल्दी घाटी का युद्ध। तो आपको कितना याद रखना है कि छिहत्तर किलो हल्दी अकबर ने खाई थी। कितने किलो हल्दी आप लोगों को याद रखनी है, सेवेंटी सिक्स के जी जो हल्दी आप बोल सकते हैं, टर्मरिक पाउडर बोल सकते हैं, किसी भी तरीके से याद आपको रखना है। तो सेवेंटी सिक्स के जी हल्दी क्या क्या यूज करता था अकबर किया करता था, आप लोगों को ये याद रखना है। दूसरी चीज़ आप लोगों को याद रखने की, देखिए फिफ्टी सिक्स हो गया और सेवेंटी सिक्स हो गया, तो आपका ये तो हो गया आपका पानीपत का युद्ध हो गया सेकंड, ठीक है, पानी में। और दूसरा क्या था आप लोगों का सेवेंटी सिक्स के जी आप लोगों का क्या हो गई, हल्दी हो गई। तो आप लोग इस तरह से याद रख सकते हैं कि फिफ्टी सिक्स लीटर में आपको सेवेंटी सिक्स क्या करनी है, केजी हल्दी डालनी है। तो ये आपका शॉर्टकट बन सकता है। और दूसरा ये है कि हल्दी घाटी का जो युद्ध हुआ था किस किस के बीच में हुआ था। उस टाइम पे जो मानसिंह था वो सेनापति था अकबर का। तो फिर से आप लोग देख सकते हैं कि अकबर जो था पर्टिकुलरली खुद इस लड़ाई में नहीं था, ये राणा प्रताप और मानसिंह के बीच में युद्ध हुआ था। दूसरा है गुजरात विजय पर फतेहपुर सीकरी की स्थापना की गई थी। तो जो फतेहपुर सीकरी थी, ठीक है, उसकी स्थापना कब की गई थी, जब अकबर ने गुजरात विजय की थी। बुलंद दरवाजे का निर्माण भी वहाँ पर हुआ था और इबादत खाने का निर्माण भी किया गया था फतेहपुर सीकरी में ही। आप लोगों को ध्यान रखना है, फतेहपुर में ही क्या किया गया था, बुलंद दरवाजा, इबादत खाने का निर्माण और फतेहपुर सीकरी की स्थापना वहाँ पर की गई थी। फिफ्टीन सेवेंटी सिक्स, यही आप लोग देख सकते हैं, फिफ्टीन सेवेंटी सिक्स ही है नीचे भी और ऊपर भी आप लोग इसे देख सकते हैं। दाऊद खां को पराजित कर उत्तर भारत के अंतिम अफगान शासन का अंत किया गया। तो आप लोग ये भी याद रख सकते हैं कि जो अफगान शासन का टोटल जो फिनिश किया था, ख़त्म किया था, वो किसने किया था। तो लास्ट में जो दाऊद खां था वो क्या था, लास्ट अफगान उसे मान सकते हैं आप यहाँ पर। और फिफ्टीन सेवेंटी सिक्स में ही जो अकबर थी, अकबर की सेना ने उसे हरा दिया था और लास्ट में अफगान शासन का क्या हो गया था, यहाँ से अंत हो गया था। अब कुछ विद्रोह हैं जो कि अकबर के टाइम पर हुए थे, वो कौन-कौन से थे, वो थे आपके 64 में हुआ था, 86 में हुआ था और नाइन, अ, 99 में हुआ था। तो देखिए आप लोगों के साथ पास है 56 है, 76 है, 86 है, इस तरह से आप लोगों को चीज़ों को याद रखना है। उसके बाद 99 है, ये क्या है आप लोगों का एक तरह से आप लोग खुद का जो सेल्फ टेस्ट मैं बात करता हूँ कि सेल्फ टेस्ट आप लोगों को खुद का करना होता है। तो आप लोग क्या करेंगे, इस तरह से आप लोग अब कुछ भी बना लीजिए, इस तरह से लिख लीजिए कहीं पे पेज पे और फिर देखिए कि क्या आपको याद है कि 56 में क्या हुआ था, 76 में क्या हुआ था। अगर आप लोगों को इस तरह से खुद का सेल्फ टेस्ट करने की आदत अगर पड़ गई है और आप लोग उसमें सक्सेस हो रहे हैं डेली, तो डेफिनेटली आप लोगों को बहुत सारी सीरीज़ याद होंगी। और आपको अगर पर्टिकुलर टॉपिक की जो पर्टिकुलर सीरीज़ है वो याद है तो डेफिनेटली आपका एग्जाम निकल जाएगा। तो पहला जो हुआ था वो हुआ था आपका 64 में। ये उज्बेक जो थे, उज्बेकों ने क्या किया था, विद्रोह किया था और ये उसका पहला विद्रोह उसने फेस किया था। उसके बाद आता है बलूचियों का, जो पाकिस्तान का इलाका है उसमें बलूचियों ने क्या कर दिया था, विद्रोह कर दिया था और इसी विद्रोह के दौरान बीरबल की हत्या हो गई थी, मृत्यु हो गई थी। 1599 में शहजादा सलीम जहांगीर ने जाकर किससे मिल गया था, पुर्तगालियों से मिल गया था और वहाँ पर क्या हो गया था, 99 में शहजादा सलीम आ, का विद्रोह हुआ था और वही बाद में जाकर आप लोगों का काफ़ी जो अकबर है उसकी लाइफ बहुत ही मिजरेबल रही। शासन व्यवस्था से काफ़ी सारे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो जो शासन व्यवस्था थी अकबर की वो पर्टिकुलरली डिवाइडेड थी सूबों में, तो उसने पंद्रह सूबों में बांटा था अपने शासन व्यवस्था को। और सूबों के बाद क्या चीज़ आती थी, सूबों के बाद आती थी सरकार। सरकार का मतलब होता है जिला, ठीक है, मीन्स उस टाइम में सरकार का मतलब जिला था। सरकार के बाद आता था परगना, तहसील और उसके बाद आते थे आपके गांव। या आप नीचे से ऊपर से देखेंगे तो पहले गांव आएंगे, तहसील या परगना आता था, फिर जिला या सरकार आता था, फिर सूबा आता था। सूबा या प्रांतीय जो शासन हुआ करता था उसके अंदर कई तरह के लोग काम करते थे। उसमें जो पहला है आपका वो है आपका सिपा सालार। सिपा सालार जो हुआ करते थे वो निजाम या सूबेदार आप उसे कहेंगे, कार्यकारी जो आपके लोग थे उस टाइम पे वो थे आपके निजाम या सूबेदार जो होते थे। सूबा का टॉप में जो है वो कौन है आपका, सूबेदार होता था। उसके बाद आते थे दीवान, ठीक है, तो दीवान क्या किया करते थे, पैसा इकट्ठा किया करते थे। फिर आते थे बख्शी। बख्शी क्या होते थे, सैन्य विभाग से रिलेटेड थे। तो आप लोगों को याद रखना है कि आप आपकी अगर जान कोई बख्श दे तो कोई सैनिक ही आपकी जान बख्शेगा, ठीक है। अगर आप लोगों को राजस्व पैसा किसी को देना है तो वो हो जाएगा आपका दीवान, ठीक है, वो मुखिया भी उसे बोलते थे। और सिपा सालार कौन होते थे, निजाम या सूबेदार हुआ करते थे। उसके बाद क्या है, सिकदार। सिकदार किससे रिलेटेड होते थे, सिकदार होते थे कानून व्यवस्था से रिलेटेड। आमिल और कानून गो दोनों किससे रिलेटेड होते थे, राजस्व से रिलेटेड होते थे। अभी भी जो कानून गो है उनके पास में पुलिस की जो पावर है वो होती है, बट ज़्यादातर ये राजस्व से ही रिलेटेड होते हैं। तो आमिल और कानून गो दो आप लोगों को ध्यान रखने हैं, ये आपके राजस्व से रिलेटेड होते हैं। तो आप लोगों को ये भी हो गया कि दीवान हो गया, ठीक है, परगना तहसील में कहाँ पे है आपका आमिल और कानूनगो है। तो आप लोग ये ध्यान रखिए कि कौन से किस लेवल पे ये होते हैं। आप लोगों से बहुत अच्छे से आपको याद करना है इन सारी चीज़ों को। अब बात करते हैं यहाँ पे जो सरकार या जिला स्तर पर अगर हम बात करें तो जो प्रशासनिक मुखिया होता था उसको फौजदार कहा जाता था। आज भी जो आप लोगों को अगर कानून का जिनको थोड़ा बहुत पता होगा तो फौजदारी जो होता है, कहीं पे अगर मारपीट हो गई, ये सारी चीज़ें हो गई, तो वहाँ पे क्या होता है, फौजदारी उसे कहा जाता है। तो जो भी प्रशासनिक मुखिया होता था उसे फौजदार कहा जाता था। अमल क्या किया करता था, राजस्व इकट्ठा किया करता था। कोतवाल जो किया करता था वो क्या किया करता था, कानून से रिलेटेड होता है। कोतवाल आप लोगों को ऑलरेडी पता होगा। अब इसमें आ जाते हैं हम जो ग्राम प्रशासन था। ग्राम प्रशासन में दो तीन तरह के होते थे। मुकद्दम होते थे, मुकद्दम जो होते थे वो ग्राम प्रधान हो जाएंगे। तो आप लोग आपके अपना जो ग्राम प्रधान होंगे आप लोगों का, उसका नाम ही आप लिख दीजिए कि जैसे मुकद्दम, ठीक है, कि ये ये है। जैसे आप कहें कि सुनील आपका प्रधान है, ठीक है, तो सुनील मुकद्दम, तो मुकद्दम आपका कौन है, सुनील है, ठीक है। Patwari, Patwari आप लोग, आप लोगों के नियर बाय होगा, तो जैसे हम याद रखेंगे कि जो Patwari है वो Lekhpal हुआ करता था, चौकीदार चौकीदार ही हुआ करता था। तो ये सारी चीज़ें हैं। अगर आप लोग इनके आगे किसी का नाम लिख सकते हैं तो डेफिनेटली आपको चीज़ें बढ़िया याद रहेंगी। तो आपको ये अलग-अलग जो हम कहें स्टेप हैं, यहाँ पे सूबा, सरकार, परगना, गांव, इसी तरह से आप लोगों को ये चीज़ें याद रखनी है और इनको आप लोग कार्ड बनाएंगे, ज़्यादा बेहतर तरीके से याद कर पाएंगे। अब चलते हैं आगे चल के कि धार्मिक नीति के बारे में कहें तो ये माना जाता है कि जो अकबर था वो थोड़ा धार्मिक स्वतंत्रता देता था। उसने सुलह कुल की व्यवस्था भी की थी और सुलह कुल जो बनाया था उसने, उसका मतलब ये था कि सभी धर्म के लोग वहाँ पर आकर बैठ सकते थे। जजिया जो धार्मिक कर था वो समाप्त कर दिया और एक धर्म भी उसने अपना अलग से बनाया था, उसका नाम था दीन ए इलाही। और उसमें हम कहें कि एक तरह से जो मंत्र दिया था वो अल्लाहू सभी को बोलना होता था। और जो दीन ए इलाही था ये सभी धर्मों की व्यवस्था थी कि सभी धर्म के लोग दीन ए इलाही में आ सकते हैं, और लेकिन सभी का जो मंत्र होगा वो क्या होगा, अल्लाह हू होगा। फिर यहाँ पे एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि जो मनसबदारी व्यवस्था थी वो किस चीज़ से रिलेटेड थी। पूछा जा सकता है कि आप लोगों का राजस्व से थी, कर से थी, किस किस चीज़ से थी। तो ये आपकी सैन्य व्यवस्था थी। तो सैन्य मनसबदारी प्रथा आपको याद रखना है कि आपको सीधे इसे इसी तरह से बोलना है, सैन्य मनसबदारी प्रथा, सैन्य मनसबदारी प्रथा, अपने आप ही ये याद हो जाएगा आप लोगों को, ज़्यादा याद करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। उसके बाद आता आपका भू राजस्व। भू राजस्व कौन देखता था, आप लोगों को हमने ऊपर भी देखा कि कानूनगो जो होता है वो राजस्व देखता था।
एक और होता था वो, उसका नाम होता था करोड़ी, तो वो वसूली अधिकारी होते थे। तो आप लोगों को याद रखना है कि वसूल वसूल के पैसे वसूल वसूल के वो करोड़ी मल हो गए थे, ठीक है। मीन्स उनके पास बहुत सारे पैसे हो जाते थे, एक करोड़ रुपए हो गए। कैसे हो गए उसके पास एक करोड़ रुपए? क्योंकि वो वसूलते थे पैसों से, सभी से वो वसूलते थे। अब एक आता है आप लोगों का भूमि विभाजन, कि भूमि विभाजन जो अकबर ने किया था वो किस तरीके से किया था। उसमें आता था आपका पोलज, परती, चाचर और बंजर। तो जो आपका इसे याद करने का तरीका है तो आप याद रख सकते हैं इसे आपका इस तरह से, पोप चाबी, पोप की चाबी, ठीक है, पोप की चाबी। अब इसको अगर आप सीधे सीधे पढ़ेंगे तो आपको पोप की चाबी से याद हो जाएगा, पोलज, परती, चाचर, बंजर। अगर किसी खेत में हमें हर साल हमें उसमें खेती करनी है, मीन्स लगातार खेती हो रही है, तो उसे पोलज भूमि कहा जाता था उस टाइम पे। परती किसे कहा जाता था? एक वर्ष के अंतर में अगर हम खेती कर रहे हैं तो उसे परती खेती के अंडर में रखा जाता था। जो चाचर है वो तीन से चार साल में, तो चाचर चार साल, इस तरह से आप लोग याद रख सकते हैं। और जो बंजर थी उसमें पाँच, फाइव प्लस ईयर्स में खेती होती थी या नहीं होती थी, तो ये इस तरह से। अब एक क्वेश्चन जो आता है वो आता है आपका नौ रत्न से। इसमें है आपका ये जो नौ रत्न है वो अबुल फजल, फैजी। अब यहाँ पे थोड़ा सा कन्फ्यूजन ये हो जाता है कि कई लोग फैजी को रखते हैं, कई लोग भगवान दास को रखते हैं, तो आप लोगों को दोनों याद रखने हैं, दोनों को यहाँ पे फजल से फैजी, इस तरह से आप लोग याद रख सकते हैं। तो एक तो हो गया आपका अबुल फजल, दूसरा है आपका फैजी, तीसरा बीरबल, तानसेन, टोडरमल, मानसिंह, अब्दुल रहीम खानखाना, हमीम हमीम हुमाम, मुल्ला दो प्याजा और भगवान दास। इसमें एक क्वेश्चन ये भी पूछा जाता है कि कौन किससे रिलेटेड था, अभी मैं आप लोगों को बताऊंगा। लेकिन जो ये नाम है, ये नाम हमें कैसे याद रखने हैं, तो आप लोगों को ये सिंपली ये फॉर्मूला याद रखना है, बैट बैट एम डी एच, ठीक है। तो आप कई लोग इसे इस तरह से भी पढ़ते हैं कि बात बात में एम डी एच मसाले को मांगा करते थे ये नौ रत्न, जो नौ रत्न थे वो बात बात पे क्या क्या करते थे, एम डी एच मसाला मांगा करते थे। और bat bat M D H simply आप इसे इस तरह से भी याद रख सकते हैं। अब एक क्वेश्चन इस तरह, दूसरा आपको इस तरह से पूछा जा सकता है कि कौन क्या थे। तो अबुल फजल जो था वो फारसी का विद्वान था, फैजी जो है वो भी फारसी से है। तो दोनों देखिए फ फ से आप लोगों को याद रहेगा कि दोनों क्या है, फ फ फारसी विद्वान ही हैं दोनों के दोनों, ठीक है। अब आ जाता है बीरबल। बीरबल सभी को पता है कि बीरबल क्या था, ये हाजिर जवाब एक मंत्री था और सैन्य अभियानों में भी जाया करता था। उसके बाद आता है तानसेन। तो तानसेन तो बहुत ही फेमस है, आप लोगों को पता ही होगा कि तानसेन संगीत से रिलेटेड थे।
उसके बाद आता है आपका मान सिंह। मान सिंह सेनापति था, हमने देख लिया कि ऊपर मान सिंह ने जो था हल्दी घाटी के युद्ध में भी लड़ाई की थी। और जो टोडरमल बच गया आपका बीच में, टोडरमल को आप लोगों को मैं बता देता हूँ कि जो टोडरमल था उसने क्या किया था, अकबर का जितना जो भू राजस्व से रिलेटेड चीज़ें थी या जो भूमि का ये आप लोग देख रहे हैं कि ये जो चीज़ें हैं यहाँ पर, जो भूमि का विभाजन है, ये टोडरमल ने ही किया था। तो आप लोगों को ध्यान रखना है कि जो भूमि से रिलेटेड बात आती है तो भू राजस्व या कानून को ये सारी चीज़ें, करोड़ी हो गया, ये सारे जो पद बनाए थे ये भी टोडरमल के ही थे। तो भू राजस्व से रिलेटेड जो है वो आपका कौन है, टोडरमल है। उसके बाद आता है आपका अब्दुल रहीम खान खाना। तो ये खाना खा खा कर खाना खाता था और हिंदी की कविताएं लिखता था। तो आपको याद रखना है कि खाना खा के क्या की, क्या किया जाएगा, हिंदी की कविताएं लिखी जाएंगी। तो जब भी आप खाना खाइए तो आप लोग क्या कीजिए कि उस टाइम सोचिए कि आप क्या करेंगे, खाना खाने के बाद हिंदी की कविताएं लिखेंगे। तो अब्दुल रहीम खान खाना जो था वो हिंदी का कवि था। हमीम हुमाम, ये क्या किया करता था कि ये पढ़ाई लिखाई कर, किया करवाया करता था। जो अकबर का बेटा था सलीम, उसे भी हमीम हुमाम ने भी पढ़ाया था। तो ये शाही पाठशाला का क्या था, प्रधान था। उसके बाद मुल्ला दो प्याजा आता है, ये चतुर था, बहुत चालाक थे, ये मुल्ला था और दो प्याजा था। तो ये क्या करते थे, दो प्याज से सारे काम करवा लेता था, किसी को भी दो प्याज देता था और अपने काम करवा लेता था, निकलवा लेता था। तो इस तरह से आप लोग क्या कर सकते हैं, याद रख सकते हैं। तो होपफुली सारे आपको याद हो जाएंगे। और भगवान दास जो थे आपके, वो एक सैनिक थे। तो यहाँ पे आप लोगों को जो नौ रत्न हैं यूजुअली उनमें अगर आप लोगों को इस तरह से दिया जाए फैजी या भगवान दास, इनमें दो लिस्ट आप लोगों को याद भी रखनी है, बाकी आप लोगों को याद रहेगा। जहांगीर, तो जहांगीर का जो था, जहांगीर 1605 से 1627 तक, यहाँ पे आप लोगों के पास है कि उसका अन्य नाम क्या था, सलीम। बहुत जगह आप लोगों ने ये सलीम नाम सुना होगा, लेकिन जो सलीम था वही बाद में जाकर क्या बनता है, जहांगीर बनता है। जन्म कब हुआ था, 1569 में, 30 अगस्त में हुआ था। शिक्षक कौन था, अब्दुल रहीम खान खाना। अब मैं आप लोगों को एक पूछूंगा कि जो अब्दुल रहीम खान खाना है वो आ, क्या किया करते थे? खाना खाने के बाद हम क्या करेंगे, हिंदी के कवि भी थे और ये शिक्षक भी रहे जहांगीर के। इसके अलावा जो है आपका हमीम हुमाम जो हमने पीछे पढ़ा है वो भी क्या थे, शाही जो थे पाठशाला के क्या थे, शिक्षक थे। लेकिन आप लोगों को अगर पूछा जाए कि जहांगीर के पर्टिकुलर या सलीम के पर्टिकुलर जो शिक्षक थे वो कौन थे, तो वो थे आपके अब्दुल रहीम खान खाना। उपाधि, क्या उपाधि इसने ग्रहण की थी, तो जहांगीर जो एक्चुअल नेम क्या था, सलीम था, लेकिन जहांगीर, जहांगीर मीन्स होता है विश्व विजेता, इसलिए इन्होंने क्या किया था, ये आ, अपनी एक उपाधि ले ली थी जहांगीर। न्याय की जंजीर इसने जैसे ये गद्दी पर बैठता है तो अपनी एक न्याय की जंजीर इसने लगवाई थी। चित्रकार दरबार में कौन-कौन से इसके चित्रकार थे, वो थे आपके मंसूर और अबुल हसन। अब अगर आप लोगों को मैं डायरेक्टली जो मैंने यहाँ पे ये राउंड बनाए हैं तो आप लोग क्या करेंगे, इनके अंदर अगर मैं टिक करूँ तो आप लोगों को बिल्कुल याद होनी चाहिए ये सारी चीज़ें कि 1569 जन्म हुआ था जहांगीर का। जहांगीर क्या था, विश्व विजेता, उसने उपाधि ली थी। न्याय की जंजीर जहांगीर ने लगवाई थी। मंसूर अबुल हसन किसके दरबार में थे, ये आप लोगों के चित्रकार थे और जहांगीर के दरबार में थे। उसके बाद आता है शालीमार मा शालीमार बाग कश्मीर, ये जहांगीर ने बनवाया था शालीमार बाग कश्मीर। तो जहांगीर जो था वो कहाँ गया था, कश्मीर गया था अपनी साली के साथ। इस तरह से आप लोग याद रखेंगे इसको। जहांगीर गया था, कहाँ गया था, कश्मीर गया था। किसके साथ गया था, शाली के साथ में। गुरु अर्जुन देव को इसने हत्या करवा दी क्योंकि इसने खुसरो को शरण दी थी। किसको दी थी, खुसरो को शरण दी थी। इसने दो तरह के जो सिद्धांत चलाए थे वो थे आपके दु अस्पा और सी अस्पा। ये कुछ ज़्यादा हम कहें कि आ, एक तरह के घोड़े रखने की परंपरा, ऑलराइट, कि किसको कितने घोड़े रखने हैं, वो इस तरह का कुछ सिद्धांत था। तो अगर पूछा जाए तो कि घोड़ों से रिलेटेड जो सिद्धांत थे या उन्होंने कुछ रूल्स बनाए थे वो कौन से थे, तो वो थे आपके दो अस्पा और सी अस्पा। फिर आता है आपका जनता या जुनता वर्ग। पत्नी जो नूरजहां थी उसने ये जुनता और जनता वर्ग बनाया था। और ये जुनता और जनता वर्ग था क्या, ये एक तरह से प्रेशर ग्रुप हुआ करता था कि जो जहांगीर था या कोई भी राजनीति में प्रेशर ग्रुप बनाए जाते हैं, इस तरह से उसकी पत्नी नूरजहां ने ये प्रेशर ग्रुप बनाया था। अब बात आती है हॉकिंस की। हॉकिंस जो आया था वो 1608 टू 1611 ईस्वी के बीच में यहाँ पर रहा था। वो किसके दरबार में आया था, जहांगीर के। और दूसरा आया था थॉमस रो। थॉमस रो आया था आपका 1615 में और 1619 तक यहाँ पर जहांगीर के दरबार में रहा। तो आप लोग जो है याद रख सकते हैं इस चीज़ को कि जो हॉकिंस प्रेशर कुकर होता है, ठीक है, उसकी कंपनी है, तो वो जहांगीर के दरबार में बेचने के लिए आया था। दूसरा वो कहाँ गया था, कश्मीर गया था, ठीक है। इस तरह से आप लोग याद सक याद रख सकते हैं। थॉमस कहाँ पे रोया था, किसके दरबार में रोया था, जहांगीर के दरबार में रोया था। इसमें कुछ मनसब और होते थे तो उन्हें कहते थे हम उमरा, अमीर, अमीर आजम। तो ये मनसब होते थे। आ, ये 10 से 500 सैनिक रख सकते थे, ये 500 से ढाई हज़ार रख सकते थे, ये ढाई हज़ार से ज़्यादा सैनिक रख सकते थे। तो इस तरह से ये कुछ इन्होंने अपनी एक तरह की सिस्टम बनाया था, या आप कह सकते हैं लेवल थे इनके।
तो उमरा, अमीर, अमीर आजम, ये किसके दौर में थे आपके? जहांगीर के दौर में थे। इसने अपनी बुक थी जो लिखी थी वो थी आपकी तुजुक ए जहांगीर। तुजुक ए जहांगीरी, जहांगीर की जगह इसे करेक्ट कर सकते हैं आप लोग, तुजुक ए जहांगीरी। तुजुक ए जहांगीरी किसने लिखी थी? वो जहांगीर ने लिखी थी। उसके बाद मैंने आप लोगों को मुग़ल सम्राट के जितने जो नाम हैं वो ये फार्मूला कल की वीडियो में ऑलरेडी दे दिया था। होपफुली आप लोगों ने ये कर लिया होगा। और जिस प्रॉपर तरीके से ये क्लासेस चल रही हैं आप इसी तरीके से क्लासेस ले रहे होंगे। उसके बाद आता है आता है शाहजहाँ। शाहजहाँ 1628 से सोलह सौ अट्ठा सोलह से अट्ठाईस से ट्वेंटी एट से फिफ्टी एट तक रहा था। जन्म कहाँ हुआ था? लाहौर में हुआ था 1592 में, 5 जनवरी 1592 एंड 24 फरवरी 1628 को आगरा के ये सिंहा आगरा पर ये सिंहासन बैठा था। तो आप लोगों को याद रखना है कि आगरा के सिंहासन पर बैठा था। सर्वप्रथम दक्षिण भारत में सर्वप्रथम अहमदनगर में आक्रमण व जीतकर मुगल साम्राज्य में आ, कैद कर लिया था, या आप कहें कि दक्षिण भारत में जो था उसने सबसे पहले आक्रमण किया था और जीता भी था और मुगल का साम्राज्य में कैद कर लिया था, या आप लोग बोल सकते हैं कि मिला लिया था दक्षिण भारत को। और इसने बनाया क्या क्या था? इसने जो निर्माण कार्य किए थे शाहजहां ने दिल्ली का लाल किला, जामा मस्जिद, आगरा की मोती मस्जिद व ताजमहल, इन सभी चीज़ों का निर्माण किसने करवाया था? वो आपके शाहजहां ने करवाया था। अब इसे याद करने का तरीका क्या है, यहाँ पे मैं आप लोगों को शाहजहां को बना के दिखाता हूँ। ये आप लोगों का है शाहजहां, ठीक है। शाहजहां के बाद आप लोगों को उसका बनाना है पजामा, ठीक है। ये है आपका शाहजहां का पजामा। अब ये जो पजामा है वो किस तरह का है आप लोगों का, एक तो हो गया उसका दिल, ठीक है, लाल दिल, आप इस तरह से लाल किला से लाल याद आ जाएगा आप लोगों को। जामा से, पजामा से जामा मस्जिद आ जाएगा। और आगरा से वो एक मोती लाता है, ठीक है, और उस पजामे की जेब में डाल देता है मोती, यहाँ पर उसने डाल रखा है, ठीक है। और ताजमहल तो सभी को पता होता है। तो इस तरह से आप लोग एक पिक्चर दिमाग में बना लीजिए कि शाहजहाँ हमने बनाया था, ठीक है। आप लोगों को याद रहेगा कि जब भी आप एग्जाम दे रहे होंगे तो आप लोगों को पता रहेगा। देखिए मैंने क्या बनाया, अकबर बनाया, जहांगीर बनाया, नहीं, मैंने शाहजहाँ बनाया है, ठीक है। और वो जा कहाँ रहा है, वो आगरा के ताजमहल देखने जा रहा है। उसने जेब में मोती रखा है जिसको वहाँ पे रखेगा, और उसका जो लाल दिल है वो बाहर दिखाई दे रहा है यहाँ पे, ठीक है, तो ये आप लोगों को याद रहेगा कि हमने शाहजहां बनाया था। मृत्यु कब हुई थी? 1666 में आगरा के किले किले में कैद कैदी की तरह ही इसकी मृत्यु हुई थी। और कुछ जो निर्माण कार्य इसने किए थे वो इस तरह से, मत जा रेशमा दीवानी, मत जा रेशमा दीवानी बहुत फेमस फार्मूला है सारी चीज़ें याद करने का। इसने म से हो जाएगा आपका मयूर सिंहासन, ता से ताजमहल, जा से जामा मस्जिद, रे से रेशमा बाग, स से शाहजहां बाग, मा से मोती मस्जिद और दीवान दीवानी से दीवाने आम दीवाने खास। तो ये सारे के सारे आप लोगों का एक ही ट्रिक में आ गए हैं और बाकी आप लोगों को पिक्चर आप लोगों को याद होगी कि आप लोगों ने किस तरह से उसे याद रखना है। अब आता है काल औरंगजेब का। औरंगजेब का काम जो काल है वो 1558 से 1707 तक होता है। शाहजहां जैसे ही बीमार हुआ तो उसके चार बेटे थे। चार बेटे कौन कौन से? दारा, सुजा, औरंगजेब और मुराद बख्श। तो इन सभी के बीच में आपस में लड़ाइयाँ शुरू हो गई। तो इसी को उत्तराधिकार का युद्ध भी कहा जाता है कि उन्होंने अपने उत्तराधिकार के लिए मीन्स कि हमें सीट मिलनी चाहिए उसके लिए युद्ध शुरू कर दिए। तो जो पहला था वो हुआ औरंगजेब और मुराद के बीच हुआ सामूगढ़ नामक स्थान पर। औरंगजेब इसमें क्या हो गया? विजयी हो गया। उसके बाद आता है औरंगजेब और सुजा दूसरे भाई के साथ में खंजवा नामक स्थान पर हुआ और उसे क्या हो गया? आ, उसमें भी औरंगजेब विजयी हुआ। उसके बाद औरंगजेब और दारा के मध्य युद्ध जो हुआ था वो फिफ्टीन सिक्सटीन फिफ्टी नाइन में हुआ था। इसमें भी औरंगजेब क्या हुआ? विजयी हुआ और उसने आलमगीर की उपाधि धारण कर अपना राज्याभिषेक कर दिया, मीन्स अब वो राजा बन गया है। राजपूतों और जो मराठाओं से इसके संबंध मधुर नहीं थे। जिस तरह से आप लोग देखेंगे कि ऊपर अकबर ने जो थे राजपूत और मराठाओं के साथ, स्पेशली राजपूतों के साथ अच्छा व्यवहार रखा था। जजिया कर इसने पुनः लगा दिया जो कि अकबर ने ख़त्म किया था। यहाँ पर मैंने लिखा भी है आप लोगों के लिए कि जो जजिया कर था वो हमने ऊपर देखा कि ख़त्म किसने किया था, वो किया था आपका अकबर ने, क्योंकि वो धार्मिक सहिष्णुता में विश्वास रखने वाला था। यहाँ पर जजिया कर दोबारा शुरू कर दिया गया था। इसने गुरु तेग बहादुर की हत्या कर दी थी और कई सारे जो हिंदू मंदिर थे उस टाइम पर उनको तुड़वाया था, क्योंकि ये क्या था आप लोगों का ज़्यादा धर्मनिरपेक्ष नहीं था। अब इसके बाद जो मुग़ल शासक आते हैं औरंगजेब के बाद नौ मुग़ल शासक आते हैं। आप लोग ऊपर लिस्ट में भी देख सकते हैं। भारतीय इतिहास में इनका योगदान न के बराबर था, इसलिए इनको ज़्यादा हम कह सकते हैं कि बहुत ज़्यादा इनके काम नहीं है, युद्ध नहीं है और एग्जाम के पर्पज़ से भी ये ज़्यादा इम्पोर्टेंट नहीं है। इनका योगदान न के बराबर था। अकबर शाह द्वितीय के शासनकाल में लॉर्ड हेस्टिंग ने मुगलों के आधिपत्य को मानने से इनकार कर दिया, जो कौन था? अकबर शाह द्वितीय।
अंतिम मुगल जो शासक था वो बहादुर शाह ज़फ़र था, बहादुर शाह द्वितीय था। अंग्रेजों ने लाल किले में कैद करके रखा था। फिर इनको कुछ पेंशन वगैरह देते थे और इसी तरह से ये जीते थे। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के टाइम वाला जो था आ, उसने पुनः साम्राज्य पाने की कोशिश की किंतु असफल रहा, उसे रंगून भेज दिया गया। तो आपको ध्यान रखना है कि जो अठारह सौ सत्तावन के टाइम में था उस टाइम पे कौन था, बहादुर शाह द्वितीय था, ठीक है। और उसको बाद में पकड़ के क्या कर दिया गया, रंगून भेज दिया गया। तो जो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हुई थी उसमें पूरे भारत के लिए जो लोगों ने बना दिया था अपना शासक, वो बहादुर शाह द्वितीय को ही बनाया था। लेकिन बाद में जब हार गए तो उसके बाद उन्हें रंगून भेज दिया गया था। और ये भी अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के फेल होने के एक कारण में ये भी था कि जो लीडर था वही इतना बूढ़ा था कि सारी चीज़ों को कंट्रोल नहीं कर पाए। उसके बाद एक क्वेश्चन आता है कि मकबरों से, कि जो मकबरे थे मुगल साम्राज्य के वो कौन कौन से थे, कहाँ कहाँ पर बनाए गए हैं। तो उसके लिए आपको बादशाह तो आप लोगों को वैसे ही याद होगा ऊपर से। तो बादशाह जो है आपका बाबर, हुमायूं, अकबर, जहांगीर, शाहजहां, औरंगजेब, ये इंपॉर्टेंट है। इनको थोड़ा सा ध्यान से आप लोगों को देखना है कि यहाँ पे है का दिल सिलारा, ठीक है, का दिल सिलारा, आपको इस तरह से लिखना है, का दिल सिलारा। तो का से तो काबुल हो गया आपका। तो बाबर का आप लोगों को इस तरह से भी याद रखना है कि जो बाबर है, ठीक है, तो आप इसे क्या करेंगे, इस तरह से बाबुर भी बोल सकते हैं। जब भी मकबरे की बात आएगी तो बाबुर बोलिए, तो बाबुल काबुल, ठीक है, बाबर बाबुल काबुल, ठीक है, इस तरह से। तो का से सीधे से फॉर्मूले से याद हो जाता है तो वेल बहुत ही अच्छा है। लेकिन अगर आपको फॉर्मूले से डायरेक्ट ये याद नहीं होता है तो एक दूसरा तरीका ये भी है। हुमायूं का दिल दिल्ली में था, हुमायूं का दिल दिल्ली में था, ठीक है, तो हुमायूं का दिल आप लोग इस तरह से याद रख सकते हैं। तो उसके बाद आता है आपका अकबर। अकबर का आपको ध्यान देना है कि देखिए सिकंदराबाद अगर आप देखेंगे तो इसमें भी अकबर आप लोगों को दिखेगा। जैसे है देखिए क र बा इस तरह से, ठीक है। तो अगर आप इससे अकबर बनाने की कोशिश करेंगे तो देखिए कि अकबर से आपके सिकंदर, तो ये पूरा आपका सिकंदराबाद, तो अगर ऑप्शन में आएगा तो इन्हीं में से कोई आएगा। तो आप लोगों को ये देखना है कि जब भी अकबर की बात आती है कि कौन सा है, तो आप लोग इस तरह से कर सकते हैं, या सीधे सीधे अकबर सिकंदराबाद, ठीक है, अकबर सी। इसके बाद आता है जहांगीर। जहांगीर का क्या है, लाहौर में है। जहांगीर का कहाँ था, लाहौर। तो जहांगीर ला, इस तरह से मैंने इसे याद किया था। शॉर्टकट फॉर्मूला भी इसलिए लिखा है कि आप लोग इसे इस तरह से याद कर सकते हैं। उसके बाद आता है आपका शाहजहां। शाहजहां का आगरा में है।
और शाहजहां की आग, क्या बोलेंगे हम, शाहजहां की आग। उसके बाद आता है आपका औरंगजेब। औरंगजेब का आप लोगों को इस तरह से याद रखना है कि औरंग से ही औरंग, तो आप लोग देख सकते हैं औरंगजेब औरंगाबाद, तो औरंग तो आप लोगों को ऑलरेडी आ रहा है, तो इस तरह से आप लोग इसे याद रख सकते हैं। या आप सीधे का दिल, का दिल सिला याद रख, इस तरह से आप इसे याद रख सकते हैं। मुगल कालीन जो स्थापत्य और वास्तुकला की बात करें तो कुछ जो क्वेश्चन बनते हैं वो यहाँ से भी आप लोगों के बनेंगे, काफ़ी सारे क्वेश्चंस हैं। उत्तर भारत में गुप्त काल के बाद और द्वितीय क्लासिकल इसे युग कहा जाता है, ठीक है। तो प्रथम जो क्लासिकल युग कहा जाता है वो गुप्त काल को कहा जाता है, उसके बाद इसे द्वितीय क्लासिकल युग भी कहा जाता है। बाबर, बाबर ने कौन सी शैली का यूज किया था? इंडो पर्शियन शैली जो है वो रिलेटेड किससे है? वो बाबर से रिलेटेड है। उसने इसी शैली में किस किस चीज़ का निर्माण करवाया था? पानीपत के काबुली बाग की मस्जिद, संभल में जामा मस-, जामी मस्जिद और आगरा के आराम बाग का जो निर्माण करवाया था वो इंडो पर्शियन कला शैली में ही करवाया था। उसके बाद बात आती है हुमायूं की। हुमायूं ने दिल्ली के निकट दीन पनाह की, अ, को बनवाया था। उसके बाद आता है शेरशाह सूरी, शेरशाह सूरी का पुराना किला। अकबर, मुगल स्थापत्य का वास्तुकला की वास्तविक शुरुआत इंडो इस्लामिक कला शैली, यहाँ से शुरुआत होती है अकबर के टाइम पे। फतेहपुर सीकरी का निर्माण कार्य करवाया था। बुलंद दरवाज़ा जो बनवाया था वो आपका 176 फीट है, 176 फीट जो है वो बुलंद दरवाज़ा है। जामा मस्जिद के दक्षिणी प्रवेश द्वार पर इसे रखा गया है और इसमें संगमरमर का यूज करवाया गया है। दो प्रशासनीय, अ, प्रशासकीय भवन भी बनाए गए थे। इसमें थे एक का दीवान आम, इसमें वो दरबार लगाता था, और दीवान खास, इसमें कर्मचारियों की बहस सुना करता था। जहांगीर, अगर हम बोलें कि चित्रकला किसके उसमें, अ, चरम में थी तो वो था आपका जहांगीर। मैंने आप लोगों को कहा भी था कि शालीमार बाग हो गया, निशांत बाग हो गया, ये कश्मीर में लगवाए थे। लाहौर में मोती मस्जिद, अनारकली का मकबरा बनाया था और जालंधर में सराय का निर्माण करवाया था। किसने? जहांगीर ने। शाहजहां, वास्तुकला का स्वर्णकाल इसे कहा जाता है। आगरा में जो निर्माण कार्य किए थे, आगरा में किले के भीतर दीवाने आम, दीवाने खास, मोती मस्जिद, जामा, आ, जामा मस्जिद, ताजमहल, ये सारे उसने निर्माण करवाए थे। दिल्ली में निर्माण कार्य की बात करें तो 1638 में आगरा से दिल्ली राजधानी चेंज करवाई गई थी। लाल किला बनाया, शाहजहानाबाद नगर की स्थापना भी की गई थी।
तो ये हो गया आपका स्थापत्य कला जो मुगल काल में हुई थी। सारे क्वेश्चंस आप लोगों को तैयार करने हैं बहुत अच्छे से। इसी के साथ आपका जो मुगल काल है वो समाप्त तो होता है और अब हम आधुनिक भारत के बारे में पढ़ेंगे। यहाँ तक आप लोगों के जितने क्वेश्चंस बन सकते हैं वो सारे हम कर चुके हैं, इसलिए आप कॉन्फिडेंटली इन सारी चीज़ों को रटना शुरू कीजिए। जो शॉर्टकट बताएं शॉर्टकट यूज कीजिए, पिक्चराइजेशन यूज कीजिए। अब इसके बाद हम तुरंत स्टार्ट करेंगे आधुनिक भारत के बाद जियोग्राफी। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।